हलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टो ग्राफ्टिक्स रूडियो वन्स अगेन तो मुझे फिर से मिल गया था था थाली डेकॉरेशन करने का ओर्डर एक्चली मेरे एक बहन का स्कूल प्रोजेक्ट था ये तो वो ही ओर्डर किये थी तो थाली पेंट करने के लिए पहले पानी में अच्छे से वर्ष कर लेना है थाली को और इसके बाद मैं 30 मिनिट तर इसको भीगो के रखी थी पानी में भीगो के रखने का रीजन यही है कि पानी जितना अब्सॉर्फ हो जाएगा कलर करने के टाइम उतना एक कम कलर यूज़ करना पड़ेगा और कलर अच्छे से अब्सॉर्फ हो जाता है थाली कलर करने के लिए मैं इधर फेबिक क्रिल का अक्रिली कलर यूज़ की हूँ और मेरे पास ब्राउन कलर का शॉटेस था तो मैं इधर और अरेंज और ब्लेक कलर मिक्स करके ये ब्राउन कलर रेडि की थी तो ये brown color पूरा हो जाने के बाद अच्छे से सुखा लेना है और इसके बाद मैं जो basic design है वो pencil से draw गी थी जैसे कि circle हो गया और भी जो basic design है वो और इसके बाद ये जो basic outline है उसको color से outline कियी थी outline complete हो जाने के बाद जो main design है उसको complete करना है मैं पहले सोची थी कि बहुत simple सा कुछ design करूंगे लेकर एक तम simple design मुझे पसंद ही नहीं आता कभी तो इसके बाद मैं ये design अपनी हिसाप से complete की थी नेक्स्ट ये जो दिया दिखाई दे रहा है नेक्स्ट ये जो दिया दिखाई दे रहा है ये से लेकर ओडर कर नहीं था दिवाली का season चल रहा था तो मैं सोची इसको भी color करके थोड़ा वीडियो बना लेते हैं मेरे चैनल के लिए भी काम आ जाएगा तो इधर मेरा दिया सेट और थाली दोनों ही ready हो गया है ये खाने के लिए नहीं है तो इसको उपर से varnish और spray paint का एक coat भी दिया जा सकता है और भी glossy दिखाने के लिए वीडियो अब लोगों को कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएए मिलते नेक्स वीडियो में तिल देन बाई